Hello friends, welcome to my channel Latest Learn Pharmacy. In this video we discuss about the pharmaceutical organic chemistry unit 4th, that's name is heterocyclic compound second. In this video we discuss about the four rings, that's a pyrazole, imidazole, oxazole and thiazole. तो let's start. हमको पढ़ना क्या क्या है इसमें, जैसे मेन चीज़ हमारा क्या है, जैसे Pyrazole के पढ़ना है तो Pyrazole में हमको पढ़ना क्या है, यही हम सबसे ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। तो Pyrazole में हमको पढ़ना क्या है, उसका पहले इंट्रोडक्शन, कि उसका स्ट्रक्चर किस प्रकार से, उसके स्ट्रक्चर के बारे में थोड़ी मतलब गूढ़ बातें कि जैसे यूज क्यों किया जाता है, कहाँ कहाँ होता है, रिएक्शन के बारे में, रिएक्शन में उसमें हम केमिकल एंड फिजिकल प्रॉपर्टी दोनों देखेंगे क्योंकि एग्जाम में दोनों पूछा जाता है, एंड medicinal uses के बारे में बताएंगे, ठीक है। तो हमारी जो पहला ये चारों Ring है ये क्या है, Heterocyclic Compound है विद double hetero atom, मतलब इनके अंदर दो hetero atoms लगे होते हैं। कैसे लगे होते हैं अभी आइए जानते हैं कि hetero atoms और मतलब सिंगल hetero atoms होते क्या है। तो Pyrazole है, ठीक है। तो Pyrazole में यहाँ पर आप देख रहे हैं एक नाइट्रोजन यहाँ पर, एक नाइट्रोजन यहाँ पर है, तो यहाँ पर आपके दो नए hetero atoms देखने को मिल रहे हैं, तो इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, double hetero atoms heterocyclic compound. तो सबसे पहला हमारा क्या है, Pyrazole. तो Pyrazole क्या है, एक फाइव मेंबर Heterocyclic Compound है, जिसे आपको एग्जाम में लिखना है तो सबसे पहले आप शुरुआत इसी प्रकार से करेंगे कि Pyrazole is a five member heterocyclic compound which contain double nitrogen atom, जो क्या करता है, कंटेन क्या होता है, दो नाइट्रोजन है, एक पहली पोजीशन पे और एक दूसरी पोजीशन पे। आप यहाँ पे स्ट्रक्चर में देख सकते हैं, एक नाइट्रोजन इसने पहली पोजीशन पे, एक नाइट्रोजन इसने सेकंड पोजीशन पे, या अल्फा या बीटा पोजीशन पे अपने कंटेन किया हुआ या पोजीशन है, तो इसलिए इसको क्या बोलते हैं हम, Pyrazole. और इसका अगर हम उस तरह से नाम देखें वन वन टू डायाजोल भी कह सकते हैं, क्योंकि एक और दूसरे स्थान पे हमारा क्या लगा हुआ है, नाइट्रोजन। और नाइट्रोजन की हम जब प्रीफिक्स और सफिक्स हमने पढ़ा था Heterocyclic Compound के नोमेनक्लेचर में, तो नाइट्रोजन को वहाँ पर हमने क्या लिया था, डाया बोला था। तो वहाँ पे मतलब क्या हो जाएगा, डायाजोल, मतलब दो जोल हो जाएगा, मतलब दो, दो नाइट्रोजन के साथ हमारा जोल लगा हुआ है, मतलब डायाजोल नाइट्रोजन के साथ। इसकी अब Synthesis आती है कि मतलब जो Pyrazole होता है, ठीक है, Pyrazole की Synthesis आप कर, किस प्रकार से करते हैं, तो अब मेनली आपको तीन मेथड पढ़ना है, ठीक है, और तीन ही मेथड आपके लिए सफिशिएंट अगर एग्जाम में आता है कि आप तीन ही मेथड लिखेंगे तब भी आपको काफ़ी टाइम हो जाएगा और आपका अच्छा खासा पेज भी कवर अप हो जाएगा। तो सबसे पहला क्या है, फ्रॉम the decarboxylation. मतलब डीकार्बोक्सिलेशन का मतलब क्या होता है कि उसमें में से जो उसका CO2 group होता है, मतलब कहने का CO2 group को एलिमिनेट कर देते हैं, मतलब कार्बोक्सिलिक ग्रुप क्या होता है, COOH, तो COOH को आप डीकार्बोक्सिलेट कर देंगे तो वहां से CO2 eliminate हो जाएगा और आपको केवल हाइड्रोजन बचेगा। तो हम डीकार्बोक्सिलेशन से Pyrazole डेरिवेटिव हम प्राप्त कर सकते हैं या कंप्लीट हम Pyrazole तैयार कर सकते हैं। तो पहला क्या है, when pyrazole three four five tri carboxylic acid, यहाँ पर स्ट्रक्चर में देखिए किस तरह से।
ये Pyrazole की Ring है, इसके कहाँ पर आपने थर्ड पोजीशन पे, फोर्थ पोजीशन, फिफ्थ पोजीशन पे आपने क्या किया, कार्बोक्सिलिक ग्रुप लगा लिया। तो थ्री फोर फाइव ट्राई, तीन carboxylic group, tri carboxylic acid heated with, मतलब आप क्या करेंगे, इसको हीट कर देंगे कितने डिग्री सेंटीग्रेड, 300 डिग्री सेंटीग्रेड पे। तो चूंकि हम जानते हैं कि जब हम किसी भी चीज़ को गर्म करते हैं उसमें तो कुछ ना कुछ गैस निकलती है, अब वो गैस चाहे जिस प्रकार से carbon monoxide, carbon dioxide ETC वगैरह हो सकती है। तो यहाँ पर क्या हो गया, जो तीन सी ओ टू, ये वाले सी ओ टू, ये वाला सी ओ टू, ये वाला सी ओ टू, एच को छोड़ देगी यहाँ पे बॉन्ड बैलेंसिंग के लिए, और अपना जो सी ओ टू है उसको एलिमिनेट कर देगी, और आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, एक Pyrazole की Ring मिल जाएगी, और आपको जो तीन कार्बन डाइऑक्साइड है वो आपसे एलिमिनेट हो जाएंगे। तो पहली प्रोसेस ये हो जाएगी फ्रॉम डीकार्बोक्सिलेशन, ठीक है। फिर नेक्स्ट मेथड क्या है, सबसे मेन Synthesis जो कि हमको एग्जाम में भी पूछी जाती है, बहुत बार पूछी गई है इसके बारे में, और इससे MCQ भी बनता है कि जैसे इसमें मतलब किस प्रकार के कंपाउंड कन्वर्ट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये देखते हैं आगे, नोर Pyrazole Synthesis. तो ये एक ऑर्गेनिक रिएक्शन है जिसमें हम क्या करते हैं, यूज टू कन्वर्ट हाइड्राइड, मतलब कहने का क्या है कि ऑर्गेनिक रिएक्शन है और इसका हम यूज क्यों करते हैं, हाइड्राइड को कन्वर्ट करने के लिए, ठीक है। तो and one three dicarbonyl compound a pyrazole ring use an a catalyst. अब यहाँ पर इसको मतलब एक रिएक्शन के माध्यम से आप इस तरह से समझिए, जैसे ये हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन का सूत्र क्या होता है, R N H N H two, ठीक है। तो R N H N H two मतलब हो गया आपका हाइड्रोजन। हाइड्रोजन को जब आपने ये कार्बोनिल ग्रुप है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, मतलब इसका कोई पार्टिकुलर नेम नहीं है, आर वन की जगह पर आप सी एच थ्री या सी टू एच फाइव भी रख सकते हैं उसी प्रकार से। तो ये हमारा क्या एक सीधा हम इसको क्या बोलते हैं, वन थ्री डाई कार्बोनिल कंपाउंड, और ये हमारा क्या है, डाई कार्बोनिल कंपाउंड है। अब इसके, इसको आपने क्या किया कि किसी एसिड की उपस्थिति में, चाहे वो आपने H two S O four ले लिया, एच एन ओ थ्री ले लिया, और कैटालिस्ट की उपस्थिति में, कैटालिस्ट क्या हो गया, जो रिएक्शन को बढ़ावा देते हैं, ठीक है, चाहे एसिडिक हो गया, ठीक है, तो वो क्या करेगा, आपको Pyrazole डेरिवेटिव दे देगा। Pyrazole डेरिवेटिव का क्या मतलब होता है कि उसके डिफरेंट पोजीशन पे आपको क्या दे देगा, एक मतलब क्या कर देगा, मतलब आपको डेरिवेटिव प्रोडक्ट देगा, मतलब एल्किल ग्रुप लगा के आपको एक Pyrazole डेरिवेटिव दे देगा। तो इस प्रकार से आपकी जो नोर Pyrazole Synthesis होती है, इसमें इस प्रकार से क्वेश्चन आ सकता है, दी इनिशियल और या दी मतलब पहला कंपाउंड आपका क्या होता है जो आप इस रिएक्शन में यूज करते हैं, तो आपका ऑप्शन होना हाइड्रोजन वहां पर हो जाएगा। और किसके साथ रिएक्शन कराते हैं आप, कार्बोनिल कंपाउंड के साथ रिएक्शन कराते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट जो हमारी Synthesis है वो क्या है, by reaction of alpha beta saturated ketones और एल्डिहाइड विथ हाइड्रोजन। अब यहाँ पे हाइड्रोजन का यूज क्यों हो जा रहा है, क्योंकि हमको इसमें क्या चाहिए, नाइट्रोजन, क्योंकि Pyrazole की Ring में हमको नाइट्रोजन लगाना होता है, और नाइट्रोजन सबसे अच्छा पाने का जुगाड़ हमारा क्या है, हाइड्रोजन, मतलब क्या है, हाइड्रोजन, ठीक है। वैसे तो हम सल्फोनेशन भी पढ़ चुके हैं, लेकिन वहां पे हमारा नाइट्रो ग्रुप लगता है कि नहीं नाइट्रोजन ग्रुप लगता है। तो यहाँ पर आप देखिए कि हमारा एक एल्डिहाइड ग्रुप है C H two C H C H O, तो इसका नाम क्या है, एक्रेल्डिहाइड। अब एक्रेल्डिहाइड ने हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करके क्या बना, पायराजोलिन। पायराजोलिन कैसे बनाए, यहाँ पे जब बॉन्ड देख रहे हैं, बॉन्ड यहाँ पे नहीं है, केवल एक सिंगल बॉन्ड के साथ है, इसीलिए क्या हो जाएगा हमारा सिंगल बॉन्ड के साथ इसको इन, इनका मतलब पायराजोलिन हो जाएगा। अब इसका आप क्या करेंगे, हेलोजिनेशन करा देंगे in the presence of mercuric oxide की उपस्थिति में। तो ये क्या करेगा कि ये जो यहाँ पर एक Ring लग रही है, मतलब यहाँ पर जो एक कमी थी पाई इलेक्ट्रॉन की, मतलब पाई बॉन्ड की, ये पाई बॉन्ड यहाँ पे पूरा कर देगा और आपको एक Pyrazole दे देगा। तो यहाँ पर आपको तीन Synthesis आपने पढ़ ली है, ठीक है। नेक्स्ट हमारी Synthesis होगी by condensing malonyl hydrate sorry malonyl aldehyde diethyl acetal with hydrazine. तो आप यहाँ पर समझिए structure, C H O E T का मतलब होता है एथेनॉल का whole twice C H two C H O T, मतलब ओ ई टी का मतलब ऑक्सीजन के साथ आपका क्या हो जाएगा, एथाइलिन ग्रुप का हो सकता है। तो इसका, इसका नाम क्या जाएगा, टेट्रा एथॉक्सी प्रोपेन। अब टेट्रा एथॉक्सी प्रोपेन को जब हाइड्रोजन के साथ आप रिएक्ट करवाएंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, Pyrazole की Ring मिल जाएगी और ये आपकी Synthesis हो जाएगी। तो यहाँ पर हमने चार Synthesis कवर अप कर ली है और अच्छी Synthesis है, ऐसा नहीं है कि आप वहाँ पर नहीं लिख सकते हैं। अब इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात आती है, मतलब प्रॉपर्टीज की बात आती है, प्रॉपर्टीज इसकी दो टाइप की होती है, एक फिजिकल होती है, केमिकल प्रॉपर्टीज होती है। तो अक्सर एग्जाम में हमसे दोनों पूछा जाता है कि मतलब आप इस कंपाउंड की प्रॉपर्टीज लिखिए, तो वहाँ पर अगर हम केवल केमिकल लिखते हैं तो भी हमारा उतना अच्छा नहीं लगता है, इसीलिए हम क्या करते हैं यहाँ पर कि अपनी केमिकल और फिजिकल प्रॉपर्टी दोनों लिख देते हैं। तो इसकी जो फिजिकल प्रॉपर्टीज होती है, इसका जो कलर होता है कलरलेस होता है और जो इसका स्टेट होता है वो सॉलिड होता है, सोल्यूबल या नॉन पोलर में होता है, जैसे बेंजीन वगैरह में सोल्यूबल होता है, और उसका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है सत्तर डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो इतनी जो इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज अगर आप लिख देंगे तो एग्जाम का पॉइंट ऑफ व्यू आपको समझ आ जाएगा कि हाँ इस बंदे ने, मतलब इस स्टूडेंट ने इसके बारे में अच्छे से पढ़ा, तभी इसको इस चीज़ के बारे में नॉलेज है। तो इसके बाद आती है केमिकल प्रॉपर्टीज। जनरली तो केमिकल प्रॉपर्टीज सभी दे देते हैं, जैसे नाइट्रोसन हो गया, सल्फोनेशन हो गया, इलेक्ट्रॉनिक मतलब ये सार हो जाएगा, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो जाएगा, ठीक है, ईटीसी ऑक्सीडेशन रिडक्शन, ईटीसी आप सभी दे सकते हैं। लेकिन जो ये प्रॉपर्टीज की बात होती है, फिजिकल प्रॉपर्टीज की बात में बहुत कम ही लोग लिख कर आते हैं। तो आइए हम केमिकल प्रॉपर्टीज का बात देख लेते हैं जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देता है। अब इसमें एक चीज़ हमको ये पढ़ना है, जैसे अगर हमको एमसीक्यू इसमें निकालना है तो मतलब Pyrazole में जब हम इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करवाते हैं तो जो हमारा एरीनियम आयन होता है या जो आयन होता है, इलेक्ट्रोफाइल होता है, वो कहाँ पे जाके अटैक करता है, तो carbon number, position number carbon four पे जाके अटैक करता है, ठीक है। यहाँ से यहाँ पर एनओटी या चौथी पोजीशन पे यहाँ पे लगा हुआ है। तो ये आपका एक एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन है कि in the electrophilic substitution reaction of the pyrazole at which position the incoming या orient electrophile placed on which position, किस पोजीशन पे, तो आपको आंसर देना होगा फोर्थ पोजीशन पे। तो आपका Pyrazole है, पहले आपने नाइट्रेशन कराया, नाइट्रेशन किसकी उपस्थिति में, आपने H N O three plus H two S O four की उपस्थिति में, तो इसने क्या दे दिया, फोर नाइट्रोपायराजोल।
फोर नाइट्रो का मतलब चौथे चौथे पोजीशन पे इसका नाइट्रो एनओ टू ग्रुप लगा, इसको फोर नाइट्रो और Pyrazole आपको मिल गया। नेक्स्ट रिएक्शन इसकी क्या है, सल्फोनेशन है। अब सल्फोनेशन में आप क्या करेंगे, एच टू एस ओ फोर के साथ इसकी रिएक्शन करवा देंगे, वो भी कितने कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर के साथ। तो आप क्या कर देगा, Pyrazole फोर सल्फोनिक एसिड। देखिए आपको कार्बन चार पोजीशन पे ही आपको अटैक यहाँ पे देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट क्या है, हेलोजिनेशन। हेलोजिनेशन आप क्लोरिनेशन, ब्रोमिनेशन, आयोडीनेशन, फ्लोरिनेशन कुछ भी करवा सकते हैं, लेकिन आपको हेलोजिनेशन दिखाना है तो आप सी एल टू की जगह आप अगर एक्स वहां पे लिखते हैं तो आपका ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो आपने क्या किया कि पायरोल की Ring ले ली, ठीक है, सॉरी Pyrazole की Ring ले ली, Pyrazole की Ring के साथ आपने क्या किया, हेलोजिनेशन, क्लोरीन के साथ रिएक्शन, क्लोरीन इसमें क्लीवेज की रिएक्शन होगी, मतलब Cl और Cl, तो यहाँ पे क्या होगा, क्लीवेज की रिएक्शन होगी और एक क्लोरीन जो ग्रुप होगा आपके चौथी पोजीशन पे जाकर बैठ जाएगा, इसलिए इसका नाम क्या हो जाएगा, फोर क्लोरोपायराजोल हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट रिएक्शन इसकी क्या है, रिडक्शन रिएक्शन। अब चूंकि हम जानते हैं कि रिडक्शन में क्या होता है कि हमारा कोई कैटालिस्ट काम करता है और हाइड्रोजन वहां पर ऐड होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, one phenyl pyrazole, one phenyl pyrazole का मतलब यहाँ पर आपने Pyrazole की इस Ring के साथ आपने एक सी सिक्स एच फाइव मतलब फेनाइल ग्रुप जोड़ दिया। अब इसका क्या है, पैलेडियम मतलब क्या है आपका एक मतलब एक्टिव कैटालिस्ट है, उसने क्या किया, हाइड्रोजन इसमें जोड़ दिया और बीस डिग्री सेंटीग्रेड पे इसकी रिएक्शन करवा दी। तो यहाँ पर आपको क्या मिल जाएगा, फेनाइल पायराजोलिन। अब यहाँ पर आपको एक पाई बॉन्ड कम लग रहा है तो इसीलिए इसको बोलते हैं फेनाइल पायराजोलिन। अब इसकी आप फर्दर क्या कराएंगे, रिडक्शन रिएक्शन कराएंगे, वो क्या करेंगे, टेम्परेचर हाई कर देंगे। टेम्परेचर हाई करने की वजह से इसमें क्या होगा कि ये वाला जो पाई बॉन्ड है, ठीक है, ये भी अपने आप में खत्म कर लेगा, समेट लेगा, ठीक है, क्योंकि ये हाइड्रोजन यहाँ पर आपको बाइंड अप कर जाएगा, तो ये वाला भी आपका पाई, पाई बॉन्ड टूट जाएगा, मतलब टूट जाएगा क्या, वहां से एलिमिनेट हो जाएगा। तो आपको जो प्रोडक्ट मिलेगा वो क्या हो जाएगा, मतलब बिना किसी पाई बॉन्ड के मिल जाएगा वन फेनाइल पायराजोलिडीन, ठीक है, क्योंकि हमने पढ़ा था जब नोमेनक्लेचर पढ़ा था कि जब उसके पास कुछ सेचुरेटेड होगा और सेचुरेटेड के साथ साथ उसमें क्या लगेगा, दो नाइट्रोजन ग्रुप या नाइट्रोजन ग्रुप लगेंगे तो उसमें लास्ट में क्या जोड़ते हैं, ईडीन जोड़ते हैं। तो यहाँ पर ये रिडक्शन रिएक्शन देता है और क्या आपको बनाता है, वन फेनाइल पायराजोलिडीन, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट रिएक्शन क्या है इसकी, ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन में आप सीधा समझिए कि मतलब क्या करेंगे, के एम एन ओ फोर के साथ इसकी रिएक्शन करवा देंगे और हम क्या कर देंगे, दोनों Ring के जहां पर एल्किल ग्रुप होगा वहां से हम क्या कर देंगे, एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप ऐड कर देंगे और आपकी रिएक्शन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। तो उसके बाद आती है इसकी मेडिसिनल यूजेस, मतलब जो हमारा Pyrazole है उसके कौन कौन से मेडिसिनल यूज है। तो मेडिसिनल यूज अगर आप लिख रहे हैं तो सबसे पहले एक काम कीजिए कि आप एक ड्रग का स्ट्रक्चर तैयार कर लीजिए मेडिसिनल केमिस्ट्री से, जहां पर क्या हो, एक Pyrazole की Ring प्रेजेंट हो, ठीक है। तो वहां से मैंने एक स्ट्रक्चर उठाया, एंटीपायरिन का उठाया, ठीक है। तो एंटीपायरिन में आप देख सकते हैं कि हमारा क्या लगा हुआ है, एक Pyrazole का हमारी Ring, मतलब ये देखिए ये वाली Ring आप जब देख रहे होंगे तो आपका Pyrazole की Ring देख रहे हो, एक फेनाइल ग्रुप से अटैच है, हमारा दो एल्किल ग्रुप लगा हुआ है, एक कीटोन ग्रुप लगा हुआ है। तो हमारी क्या है एंटीपायरिन इसका नाम है और ये ड्रग यूज किया जाता है एनाल्जेसिक और एंटीपायरेटिक के रूप में। अब आप नेक्स्ट आगे लिखते चाहिए कि ये एंटीबैक्टीरियल के रूप में काम करती है, antibiotic, anti cancer, antioxidant ETC की तरह काम करती है और एक एक ड्रग का नाम लिखते जाइए। जैसे एंटी माइक्रोबियल में Good activity against Escherichia coli, S aureus and मतलब क्या हो जाएगा, साइनस ऑरियस हो जाएगा, ठीक है, एंड एस लैक्टस हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद क्या हो जाएगा, इसका यूज करते हैं एनाल्जेसिक, जैसे फेनाइल ब्यूटाजोन हो गया, फिप्राजोन हो गया, ठीक है, या सब आपने मेडिसिन केमिस्ट्री में पढ़ चुके हैं। फिर होता है एंटी कैंसर एजेंट की तरह, मतलब डी कार्बोजिन हो गया, ठीक। उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट Ring है वो क्या है, Imidazole, ठीक है। Imidazole में क्या होता है, जो हमारे जैसे Pyrazole में था, Pyrazole में सेकंड पोजीशन पे नाइट्रोजन एटम लगा हुआ था और Imidazole में हमारे क्या होता है, थर्ड पोजीशन पे हमारे नाइट्रोजन एटम लगे होंगे, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, Imidazole, ठीक है। Imidazole डेरिवेटिव भी है। अब सबसे मेन बात है कि Imidazole क्यों पढ़ रहे हैं, जैसे आप टोलाजोलिन पढ़ेंगे तो टोलाजोलिन में आप देखेंगे कि इमिडाजोलिन की मतलब Imidazole जो होता है उसकी Ring प्रेजेंट होती है। तो ये सब हमको Ring स्ट्रक्चर इसके बारे में पढ़ते चलना है, जो कि हमारे आने वाली मेडिसिनल केमिस्ट्री है या जो हम करंट में मेडिसिनल केमिस्ट्री चल रही है जिसकी भी, उसके लिए बहुत ही फायदेमंद होने वाली है, ठीक है। तो Imidazole सबसे पहले क्या है, एरोमेटिक करेक्टर है, फाइव मेंबर्ड है, hetero atom containing two nitrogen atom, मतलब hetero एटम कंटेन किए हुए हैं वो भी दो नाइट्रोजन एटम के साथ, at the position number first and third. तो ये आपका हो जाएगा इसके Imidazole के बारे में इंट्रोडक्शन हो जाएगा, ठीक है। अब इसका जनरल फार्मूला भी आप देना चाहें लाइन बढ़ाने के लिए तो दे सकते हैं। इसका general formula C three N two H four होता है and most of alkaloid contain imidazole ring, मतलब बहुत सारे जो एल्कोलाइड्स होते हैं जो हमको प्लांट से पास पाम मिलते हैं, मतलब प्राप्त होते हैं, मैरीन से मिलते हैं, ठीक है, प्लांट से मिलते हैं, उसके बाद एनिमल से मिलते हैं, तो जितने भी एल्कोलाइड्स मिलते हैं उसमें मिनिमम मतलब मैक्सिमम में Imidazole Ring ही प्रेजेंट होती है, ठीक है। अब सबसे बड़ी बात आती है इसकी Synthesis किस प्रकार से करते हैं और उसके बाद हम इसके यूजेस वगैरह के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो पहला जो हमारा Synthesis का जो पहला मेथड है, ठीक है, ये नाम बहुत इंपॉर्टेंट, ये नाम और ये जो रिएक्शन होती है ये सबसे ज़्यादा, ये थ्योरी नहीं इंपॉर्टेंट होती है, ये नाम और जो उसके आप रिएक्शन देते हैं उसके बारे में अगर आप अच्छे से जानते हैं तो आपको फुल एंड फुल मार्क्स मिल जाएंगे वहाँ पे। तो पहले जो रिएक्शन है क्या है, रेडिस ज्यूस की Synthesis. तो ये क्या है, एक इंपॉर्टेंट मेथड है फॉर सिंथेसाइजिंग the imidazoles, ठीक है। कैसे, the reaction between the carbonyl compound ammonia and an aldehyde. अब इसका मतलब ये समझिए कि इसमें तीन चीजें इन्वॉल्व होंगे, एक कार्बोनिल कंपाउंड मतलब C R C double bond O, उसके बाद एक अमोनिया ग्रुप मतलब एन एच थ्री एंड एक एल्डिहाइडिक ग्रुप मतलब आर सी एच ओ। तो ये तीनों Ring मतलब ये तीनों कंपाउंड मिलके क्या बनाएंगे, एक Imidazole की Ring बनाएंगे। कैसे बनाएंगे ये देखते हैं। जैसे आपका एक कार्बोनिल ग्रुप है R C double bond O R C double bond O, ठीक है, तो आपका क्या है, एक आपका कार्बोनिल कंपाउंड है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ, एन एच थ्री मतलब यहाँ पर एक दो अणु अमोनिया के लिए गए हैं, उसके बाद आर सी एच ओ मतलब एल्डिहाइड लिया गया है। तो इसने क्या किया कि एक मतलब साइक्लाइजेशन प्रोसेस हो रही है, यहाँ पर एक साइकिल फॉर्म कर लिया, ठीक है। साइक्लाइजेशन प्रोसेस फॉर्म करने के बाद इसने किया पायरा मतलब जो हमारे Imidazole के डेरिवेटिव प्रोडक्ट है उसको फॉर्म कर दिया और तीन मॉलिक्यूल वाटर के इसने एलिमिनेट कर दिया। अब इसको अगर हमको प्रेजेंटेटिव दिखाना है कि जैसे जैसे ग्लाइकॉल हो गया, ठीक है, जैसे ग्लाइसॉल हो गया, तो ग्लाइसॉल C H O C H O हो जाएगा। मतलब अगर आप इस तरह से भी लिखेंगे मतलब C double bond ओ या सी डबल बॉन्ड ओ, तो ये आपका क्या जाएगा glycol, S H O formaldehyde plus two N H three. अब एल्डिहाइड है, नाइट्रो मतलब अमोनिया भी है, तो आपको यहाँ पर क्या हो जाएगा, इसने Ring फ्यूजन कर ली, मतलब, अ, मतलब साइक्लाइजेशन प्रोसेस कर लिया, और इसने क्या बना दिया, Imidazole Ring बना दी। तो ये आपके क्या हो जाएगी, एक प्रकार की Synthesis हो जाएगी, जिसको आप क्या बोलते हैं, रेडिस जूस के Synthesis, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे चल के आपको मिलने भी वाली है, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट जो हमारी Synthesis है वो क्या है, डेबस मेथड। डेबस मेथड में हम कुछ नहीं करते हैं, जो हमारा कार्बोनिल कंपाउंड होता है उसको क्या करते हैं, आप किसी एल्डिहाइड के साथ उसको उसी अमोनिया की स्थिति में आप क्या कर देते हैं, रिएक्शन करवा देते हैं और आपको Imidazole मिल जाता है। तो it involve the reaction between the glyoxal, मतलब वहाँ पर आप क्या कर रहे थे, एक कार्बोनिल कंपाउंड ले रहे थे और ग्लाइक्सोल भी आपका कार्बोनिल कंपाउंड है, ऐसा नहीं है ग्लाइको कंपाउंड नहीं है, आपका कार्बोनिल कंपाउंड ही है, लेकिन यहाँ पर एक पार्टिकुलर नेम दे दिया गया है विथ फॉर्मल्डिहाइड, मतलब aldehyde in the presence of ammonia form imidazole, ठीक है। तो जैसे कार्बोनिल ग्रुप है, S H O formaldehyde, N H three की स्थिति उपस्थिति में वाटर मॉलिक्यूल को बाहर निकालते हुए इसने क्या बना दिया, Imidazole डेरिवेटिव बना दिया, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारी क्या है, dehydrogenation, dehydrogenation of the imidazoline ene आया। तो इसका मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा कोई स-, मतलब सिंगल, मतलब हमारे यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड के साथ वहाँ पे रिएक्शन करेगा, मतलब कोई ऐसे एक कंपाउंड होगा जो हमारे सिंगल बॉन्ड के साथ रिएक्शन कराएगा और आपको क्या मिल जाएगा, आपको एक Imidazole डेरिवेटिव मिल जाएगा या सब्स्टिट्यूटेड Imidazole मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप देखते हैं one two ethane diamine, one two ethane diamine, one two क्यों बोला, एक दो तीन चार, तो पहली पोजीशन एक दो, दूसरे पोजीशन पे हमारे एक दो, और दोनों पोजीशन में हमारे क्या लगा, N H two N H two लगा, तो इसको क्या वो वन टू इथेन डाई एमाइन। अब प्लस एल्किल नाइट्राइल, अब ये दोनों आपस में रिएक्शन करेंगे in the presence of barium manganate B A M N O four, तो क्या बनेंगे टू सब्स्टिट्यूटेड Imidazole, ठीक है, Imidazole बना रहे हैं। तो यहाँ पर टू सब्स्टिट्यूटेड मतलब एक यहाँ पर, मतलब इसके जो बीटा पोजीशन पे है यहाँ पर कोई एल्किल ग्रुप लग जाएगा, जैसे यहाँ पर नाइट्रिल ग्रुप है तो यहाँ पर आपका आरसीएच या आरसीएन यहाँ पर आकर लग जाएगा और आपको एक Imidazole के डेरिवेटिव प्रोडक्ट मिल जाएगा। अब बात आती है इसकी प्रॉपर्टीज की बात में, तो सबसे पहले इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज, इसका कलर जो होता है कलरलेस होता है, स्टेट इसका लिक्विड होता है, बॉइलिंग पॉइंट इसका दो सौ छप्पन डिग्री सेंटीग्रेड होता है, समझिए Pyrazole से बहुत ज़्यादा अधिक होता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि इसमें हमारा नाइट्रोजन प्रेजेंट होता है जो कि हमारा हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव भी होता है एज कंपेयर टू सल्फर के अकॉर्डिंग पे। ये हमने जब रिलेटिव एरोमेटिसिटी के बारे में पढ़ा था तो वहाँ पे हमने इसके बारे में पढ़ा। अब बात आती है Imidazole की जो हमारी केमिकल प्रॉपर्टीज होती है उसके बारे में पढ़ने की, ठीक है। तो सबसे पहले ये जो रिएक्शन देता है वो कौन सी रिएक्शन देता है, इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। और ये आपके एमसीक्यू में पूछा जा सकता है कि Imidazole में किस कार्बन पर हमारे जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो ओरिएंट होते हैं, सब्स्टिट्यूशन किस किस कार्बन पोजीशन पे ओरिएंटेड होते हैं। तो कार्बन नंबर दो और कार्बन नंबर पाँच पे होते हैं और मेनली कार्बन नंबर पाँच पे होते हैं। तो जैसे ब्रोमिनेशन करवाया टू मतलब बी आर टू और plus C S C L C H C L three की उपस्थिति में, तो इसने क्या किया हमको एक Imidazole डेरिवेटिव या टू फाइव ब्रोमीन Imidazole आपको दे दिया, वहाँ पे ब्रोमो या टू फाइव ब्रोमो Imidazole आपको वहाँ पे क्या दे दिया, एक प्रोडक्ट दे दिया जो कि क्या है, Imidazole की डेरिवेटिव प्रोडक्ट है। और फिर उसने आयोडाइजेशन कर दिया, ठीक है, मतलब हेलोजनेशन ही रिएक्शन यहाँ पर हो रही है, तो I two plus potassium iodide, तो इसने क्या किया, पांचवी पोजीशन पर आयोडीन ग्रुप लगा दिया, तो फाइव आयोडो आपकी मतलब Imidazole की Ring हो जाएगी। उसके बाद नाइट्रेशन रिएक्शन देता है in the presence of H N O three and H two S O four, तो इसने क्या किया कि इसके पांचवी पोजीशन पर नाइट्रो ग्रुप मतलब एन ओ टू ग्रुप लगा लिया, तो इसमें पर फाइव नाइट्रो Imidazole हो जाएगा। उसके बाद जो दूसरी मेन रिएक्शन देता है वो क्या देता है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो imidazoles often resistant to attack by nucleophiles, मतलब ये देती नहीं है, मतलब अपने आप में नहीं देती, लेकिन किन कारणों के one substituted imidazole react with the hydroxide ion under extreme condition at 300 degree centigrade. मतलब अगर आप ये सोचेंगे कि जो Imidazole होती है उसकी प्योर Ring को आप न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करवा सकते हैं तो नहीं करवा सकते, जब तक आप उसमें पहले कोई सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन नहीं करवा लेते तब तक उसमें कोई भी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन नहीं होगी। जैसे एग्जांपल के तौर पे यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पे चौथी पोजीशन पर पांचवी पोजीशन पे आपके क्या लगे हुए हैं, दो फेनाइल ग्रुप लगे हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या है, इसका ये डेरिवेटिव है, ना कि हमारा Imidazole है। तो अब ये जो डेरिवेटिव है ये इसने क्या किया, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन करके एट 300 डिग्री सेंटीग्रेड पे इसने क्या बना दिया कि हमारा यहाँ पे एक एरीनियम आयन बना दिया, मतलब एक आयन बना लिया। अब ये आयन फर्दर HCl मतलब एसिड के साथ रिएक्शन करके आपको थ्री एल्किल, थ्री एल्किल का मतलब क्या हो गया कि तीसरे पोजीशन पे एल्किल ग्रुप लगा होगा इसके, फोर फाइव डाइफेनाइल दो, दो इमिडाजोलिन जोलोन मतलब नोन मिला, मतलब कहने का क्या है कीटोन ग्रुप लगा, इसलिए इसका नाम क्या जाएगा ओन, मतलब नोन। तो इसको आपको एक तरह से कंपाउंड मिल गया कि ये न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन देता है। ये सब आपको मतलब प्रैक्टिस करनी होगी तभी आपको यहाँ पर आने वाला है, ठीक है। उसके बाद जो ये नेक्स्ट रिएक्शन देता है वो क्या है, ऑक्सीडेशन रिएक्शन। तो ऑक्सीडेशन रिएक्शन आपसे पूछा जा सकता है कि जो Imidazole होता है वो किस रिएक्शन के द्वारा अब Ring ओपनिंग रिएक्शन देता है, तो ऑक्सीडेशन रिएक्शन। तो यहाँ पे Imidazole है, एच टू ओ टू मतलब हाइड्रोजन परऑक्साइड है, तो हाइड्रोजन परऑक्साइड जाहिर सी बात है बहुत ही ज़्यादा मतलब एक्टिव होगा। उसके बाद ये क्या कहते हैं ऑक्सामाइड दे देगा, ठीक है। तो मतलब ये Ring ओपनिंग रिएक्शन दे देगा। उसके बाद इसके मेडिसिनल यूजेस आते हैं, ठीक है। तो ये जो मेडिसिनल मतलब जो हमारी Imidazole की Ring होती है, ये पहली तो बात तो हमारी इसमें प्रेजेंट होती है कि इसमें टोलाजोलिन में होती है, और एक, एक होती है पिलोकार्पिन। पिलोकार्पिन किसमें यूज होता है, ग्लाउकोमा। तो यहाँ पे तीन सब्जेक्ट के यहाँ पे क्वेश्चन तैयार होते हैं कि जो मतलब Imidazole का किसी एक ड्रग का नाम बताइए, तो पिलोकार्पिन एमसीक्यू के माध्यम से बता सकते हैं। उसके बाद मेडिसिनल केमिस्ट्री में बता सकते हैं कि मतलब जैसे पिलोकार्पिन में किस कौन सी Ring प्रेजेंट होती है, तो Imidazole की Ring प्रेजेंट होती है। और यूज कहाँ करते हैं, मतलब इसका किस में ट्रीटमेंट करते हैं, मतलब फार्माकोलॉजी का क्वेश्चन आ गया तो ग्लाउकोमा में यूज करते हैं। ग्लाउकोमा क्या होती है, जो आपके आंखों में मकड़ी के जाले पड़ जाते हैं, जैसे जहाँ पर जिससे आपको धुंधला दिखाई देने लगता है उसको बोलते हैं ग्लाउकोमा, ठीक है, जिसको ग्लूकोमा भी बोलते हैं। उसके बाद इसका नेक्स्ट यूजेस क्या है, एंटी कैंसर में, जैसे मेरकोपोटोप्यूरिन हो गया, एंटी इन्फ्लेमेटरी में क्लोराट्रिमाजोल हो गया जो कि बेसिकली सबसे ज़्यादा यूज की जाती है हमारी मेडिकल स्टोर पे, क्लिनिक पे अधिकतर डॉक्टर यही लिखते हैं। उसके बाद एंटी एमोबिक, एंटी एमोबिक का मतलब जो आपके पेट में जैसे कहते हैं ना कीड़े पड़ जाते हैं जिसका नाम होता है एंटीमोबा हिस्टोलिका, तो उसको मारने के लिए यूज किया जाता है। इसमें क्या होता है नाइट्रो Imidazole होते हैं। उसके बाद जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट में जो इन्फेक्शन हो जाते हैं तो उसको यूज करने से वैसे सिमेटिडीन है, पेप्टिक अल्सर में आप यूज करते हैं। तो ऐसे ही आपको तैयार करना है और ऐसे ही आपको MCQs भी आपका तैयार होता जाएगा। जल्द ही हम इसका MCQ video भी अपलोड कर देंगे। फिर नेक्स्ट जो हमारी Ring है वो क्या है, Oxazole. तो Oxazole पहली बात तो हमारी फाइव मेंबर्ड Heterocyclic Ring है और यहाँ पे क्या होता है कि पोजीशन नंबर तीन पर नाइट्रोजन की जगह आपका ऑक्सीजन लग जाता है, सॉरी पोजीशन नंबर एक पर आपका क्या लग जाता है, नाइट्रोजन की जगह ऑक्सीजन लग जाता है। बस इतना ही फर्क होता है Imidazole में और Oxazole में, ठीक है। तो पोजीशन नंबर एक पर आपका ऑक्सीजन लगा होता है, पोजीशन नंबर तीन पर आपका नाइट्रोजन ग्रुप लगा होता है और ये एरोमेटिक इन नेचर होती है। इसके हो गए जनरल टर्म्स के बारे में, ठीक है। उसके बाद जो इसकी Synthesis होती है तो सबसे पहले Synthesis की जो मेथड है वो क्या है, रॉबिन्सन गैब्रियल Synthesis. तो in this method two acylo amine, acylo amine का मतलब क्या हो जाएगा, उसमें कोई एसाइल ग्रुप लगा होगा, रिएक्ट विथ इमाइनो ईस्टर, मतलब इमिनो ईस्टर के साथ रिएक्शन करके Oxazole बना देगा। जैसे एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे ये समझिए C six H five C N H two O C two H five, ये आपका क्या हो जाएगा, एसाइलो एमाइन हो जाएगा। फिर N H two C H two C O C H three, इसके साथ रिएक्शन करके आप रिफ्लेक्स कंडीशन लगा देंगे और C H three C O O H के इन प्रेजेंस में क्या कर देगा, ये आपको क्या देगा, five methyl two phenyl oxazole, ये आपका Oxazole का डेरिवेटिव दे देगा और आपको यहाँ पे Oxazole की Synthesis मिल जाएगी। उसके बाद नेक्स्ट क्या है, ब्रेड्रिक रिएक्शन, ठीक है। ये मतलब सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आगे भी चल के आपको बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। तो in this method ethyl alpha hydroxy ketosuccinate, तो यहाँ पर आपका एक चीज, यहाँ पर ये क्वेश्चन बन गया एमसीक्यू कि ब्रेड्रिक रिएक्शन में किस प्रकार का जो कंपाउंड होता है वो प्राइमरी होता है, तो एथाइल अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोसक्सीनेट। और यहाँ पर आपको कंफ्यूज करने के लिए अल्फा की जगह बीटा कर देगा, हाइड्रोक्सी की जगह एमाइनो कर देगा, एथाइल की जगह मेथाइल कर देगा। लेकिन आपको करना क्या है, ethyl alpha hydroxy ketosuccinate it react with the formamide to form diethyl oxazole four and five dicarboxylate undergoes hydrolysis to form oxazole. जैसे एग्जांपल के तौर पे यहाँ पे आप समझिए, ये क्या है आपका एथाइल अल्फा हाइड्रोक्सी कीटोसक्सीनेट है। इसने क्या किया कि मतलब जो हमारे फॉर्मामाइड है, मतलब H C O N H two, मतलब जैसे फॉर्मेल्डिहाइड होता है तो उसमें एच सी एच ओ होता है, इसमें H C O N H two, तो मतलब क्या होगा, फॉर्मामाइड हो जाएगा। ये क्या फॉर्म करेगा, डाई एथाइल Oxazole फाइव एंड जो फर्दर किसमें जाएगा, हाइड्रोलिसिस प्रोसेस में चलेगा, मतलब हाइड्रोलिसिस इसमें रिएक्शन होने लगेगी in the presence of B A O H K two का होल ट्वाइस, मतलब बेरियम हाइड्रोक्साइड हो जाएगा और एच टू आपका एलिमिनेट हो जाएगा और आपको एक इंटरमीडिएट प्रोडक्ट इस टाइप से मिल जाएगा, ठीक है। अब इसी इंटरमीडिएट मतलब एरीनियम आयन बन रहा है, एनीनियम आयन बन रहा है, मतलब तो वो क्या करेगा, क्यूनोलिन से जाकर रिएक्ट कर जाएगा, in the presence of copper catalyst काम करेगा और हीट प्रोवाइड कराएंगे, आपको ऑक्साजोल मिल जाएगा और दो कार्बन डाइऑक्साइड आपके यहाँ से उड़ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद इसकी प्रॉपर्टीज की बात कर लें तो प्रॉपर्टीज ऑफ द ऑक्साजोल, तो इसकी जो फिजिकल प्रॉपर्टी होती है, इसका जो स्टेट होता है वो लिक्विड होता है और पंगेट इसका ऑर्डर होता है, soluble in both water and organic solvent में, ये मतलब वाटर में भी सोल्यूबल होता है और ऑर्गेनिक सॉल्वेंट में भी। अब इसकी आती है केमिकल प्रॉपर्टीज की बात, तो इसमें electrophilic substitution reaction carbon number, carbon के पोजीशन नंबर पाँच पर होती है, तो यहाँ पर मतलब इस पोजीशन पे आपकी ये रिएक्शन शो होगी। तो पहली रिएक्शन क्या है, आपने क्या किया, टू फेनाइल ऑक्साजोल लेकर उसमें क्या किया जाए, H N O three plus H two S O four, मतलब नाइट्रेशन करवाया और यहाँ पे पांचवी पोजीशन पर आपके एन ओ थ्री लग गया, तो इसका नाम क्या जाएगा, four five nitro oxazole two phenyl. Phenyl क्यों यहाँ पे सी सिक्स एच फाइव लगा हुआ है और फेनाइल को हमने बाद में क्यों रखा, क्योंकि ये हमारा मतलब लॉन्ग टर्म का ग्रुप होता है, इसलिए इसको हमने यहाँ पे रखा। तो five nitro oxazole two phenyl, ठीक है। उसके बाद आता है और अल्फाबेटिकली भी हमारा नाइट्रो मतलब एन पहले आता है और पी उसके बाद में आता है, एम एन ओ पी, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट रिएक्शन क्या रहता है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। अब यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं, हेलोजिनेशन भी दिखा सकते हैं, सल्फोनेशन भी दिखा सकते हैं, ठीक है, ईटीसी वगैरह, अल्काइलेशन, एसाइलेशन भी दिखा सकते हैं इसी के बेसिस पे। और पोजीशन किस पे करेगा, ये पांचवी पोजीशन पे अटैक करेगा। फिर क्या है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, तो oxazole readily undergoes nucleophilic substitution reaction at carbon number position two. तो यहाँ पर इसने क्या किया कि आपका एक ऑक्साजोल डेरिवेटिव ले लिया और वन क्लोरो या पैराक्लोरो एनिलीन के साथ इतने रिएक्शन करके आपको एक डेरिवेटिव बना दिया जो कि क्या है, ऑक्साजोल का डेरिवेटिव है, ठीक है। तो ये न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन दे रहा है, लेकिन यहाँ पे क्या रहा है, कोई डेरिवेटिव नहीं बना रहा है। यहाँ पर एक मतलब देखिए यहाँ पर एक चीज ये समझ लीजिए कि जितने भी रिएक्शन होते हैं उसमें डेरिवेटिव ही बनते हैं, अधिकतर डेरिवेटिव ही बनते हैं। तो इसमें क्या है, इसने देखिए यहाँ पर एक Ring लगी हुई है, क्या हमारी ऑक्साजोल की Ring है, और इसने क्या किया यहाँ पे हमारे सब्स्टिट्यूएंट्स लगा दिए, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, डेरिवेटिव बोलते हैं। किसके डेरिवेटिव, ऑक्साजोल के डेरिवेटिव हो गए, ठीक है। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट रिएक्शन है क्या है, ऑक्सीडेशन। तो oxidation reaction of the four five diphenyl oxazole with equivalent of the can gives imide and benzoic acid. तो जो हमारा मतलब फोर फाइव डाईफेनाइल ऑक्साजोल है, मतलब ये हमारा है, यहाँ पे दो फेनाइल ग्रुप लगे हुए हैं, ठीक है। चौथी पोजीशन पांचवी पोजीशन से डाईफेनाइल हो जाएगा, फोर फाइव डाईफेनाइल ऑक्साजोल की Ring होती है और in the presence of K N and mercuric C N मतलब साइनाइड, और यहाँ पर वाटर की प्रेजेंस में यहाँ पर क्या होता है, इमाइड दे देगा और आपको क्या देगा, पीएच मतलब एरोमेटिक Ring मतलब बेंजोइक एसिड आपको मिल जाएगा। उसके बाद आते हैं इसके मेडिसिनल यूज है, तो इसमें आपको सबसे ज़्यादा एनाल्जेसिक में ऑक्साजोल डेरिवेटिव यूज करते हैं एंटी इन्फ्लामेटरी के तौर पे, ये स्ट्रक्चर आप बना के वहाँ पे दिखा सकते हैं, ठीक है। और नेक्स्ट इसका क्या है हमारे मेडिसिन, जैसे एंटीबैक्टीरियल के रूप में सल्फोक्सा मतलब सल्फामॉक्सल हो गया, सल्फाक्यूनॉल हो गया, जो कि एक हार्ड एंटीबायोटिक दवा है जो कि हम कोविड में भी यूज कर रहे हैं इसका। उसके बाद एंटी डायबिटिक होता है, जैसे एलजी मतलब एलजी लाइटेजर, मतलब इसका जनरली यूज, मतलब अब इसका यूज भी नहीं करते, मतलब डॉक्टर लोग इसका यूज नहीं करते क्योंकि ये जो हमारे ब्लड ग्लूकोज लेवल होता है उसको बहुत ही कम डाउन अप करते हैं, इसलिए इसका यूज नहीं करते। बस एक क्या कहते हैं डेरिवेटिव, मतलब एक्स्ट्रा कंपाउंड के तौर पे लेते हैं। उसके बाद आता है प्लेटलेट एग्रीगेशन इनहिबिटर, मतलब जो हमारी बॉडी में जो प्लेटलेट होती हैं वो क्या करते हैं, मतलब एग्रीगेट मतलब जमा होने लगती है तो उसको कम करते हैं, तो इनहिबिटर मतलब डेटाजोल हो गया। तो oxazole are use as a memory enhancer, मतलब आपकी मेमोरी को बढ़ाने के लिए, ठीक है। एड्रेनर्जिक ब्लॉकर, मतलब जो एड्रेनर्जिक मतलब एड्रेनालिन होता है, नॉन एड्रेनालिन होती है, एपिनेफ्रिन नॉन एपिनेफ्रिन होता है, उसको उसके Synthesis को रोक देता है। Anti fungal agent and anti hypertensive agent, मतलब जब आपकी बीपी बढ़ जाती है तो उसको कम करने के लिए भी इसका यूज किया जाता है। उसके बाद जो हमारी नेक्स्ट Ring है वो क्या है, थायोजोल की। और इस वीडियो की लास्ट Ring होने वाली है क्योंकि वीडियो बहुत लंबा जा रहा है और हमको सिलेबस बहुत जल्दी कवर करना है, ठीक है। तो थायोजोल की हमारी एक फाइव मेंबर Heterocyclic Compound है, containing one sulphur atom at the position number एक and one nitrogen atom at the position number तीन। मतलब जो थायोजोल की Ring होती है उसमें पहली पोजीशन पे सल्फर और थर्ड पोजीशन पे नाइट्रोजन ग्रुप होता है, उसको क्या बोलते हैं, थायोजोल, ठीक है। और उसके Synthesis किस प्रकार से होती है, पहली जो उसका मेथड क्या है, हार्ट्स Synthesis मेथड, ठीक है। इसमें क्या करते हैं, अल्फा हेलो कीटोन लेते हैं, उसको क्या कहते हैं, थायोमाइड के साथ रिएक्ट करा देते हैं, आपको थायाजोल दे देता है। कैसे, देखिए ये अल्फा हेलो कीटोन है, तो इसमें अल्फा हेलो कीटोन क्यों, क्योंकि यहाँ पर आप कार्बन के साथ देखिए डबल बॉन्ड करके ओ लगा तो ये कीटोनिक ग्रुप हो गया, ठीक है। तो ये आपका होगा, और अल्फा पोजीशन पे अल्फा कार्बन है तो इसको अल्फा हेलो कीटोन बोलेंगे, ठीक है। उसके बाद थायोमाइड के साथ रिएक्शन करेगा, मतलब N H two C S R, ठीक है। ये क्या करेगा, आपको एक थायोजोल डेरिवेटिव देगा, सब्स्टिट्यूटेड थायाजोल डेरिवेटिव दे देगा, तो ये आपका हो जाएगा थायाजोल हो जाएगा। उसके बाद दूसरा मेथड क्या है, गैब्रियल मेथड, जो कि आपके एग्जाम में भी पूछा जाएगा और जीपेट से भी इसके बारे में क्वेश्चन आता है। पेपर उठा के आप देख लीजिए, गैब्रियल Synthesis से क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसमें क्या होता है, acyl amino ketone react with equimolar amount of the phosphorus penta sulphide to give two five alkyl thiazole. कैसे देता है, देखिए C H three C O C H two N H, ये आपका क्या हो जाएगा, एसाइल एमाइनो कीटोन। कैसे हो जाएगा, देखिए ये आपका कार्बन के साथ लगा हुआ है, मतलब ये आप, आप ये ग्रुप देखिए, आप ये वाला ग्रुप देखिए C H three C O C H two, ये आपका क्या एसाइल ग्रुप है। उसके बाद आप यहाँ पे देखिए ये आपका क्या है, कीटोनिक ग्रुप है, मतलब ये आप देखिए कार्बन के साथ हमारा कीटोनिक ग्रुप लगा हुआ है, तो इसको क्या बोल देंगे, एसाइल कीटोन। अब एमाइनो ग्रुप ढूंढना है तो ये हमारा एच लगा हुआ, एन एच लगा हुआ, तो हमारा क्या हो जाएगा, एन एच हो जाएगा। तो हमारा ये C H three C O C H two आपका एसाइल ग्रुप, एन एच आपका एमाइनो ग्रुप और C H three C O आपका मतलब आर सी एच ओ आपका क्या हो जाएगा, कीटोनिक ग्रुप हो जाएगा। और ये रिएक्ट करेगा फास्फोरस पेंटा सल्फाइड के साथ, तो ये क्या फॉर्म कर देगा, आपका एक इंटरमीडिएट प्रोडक्ट का फॉर्म कर देगा। और ये जो इंटरमीडिएट फॉर्म मतलब होगा फिर से डिहाइड्रोजनेशन के लिए जाएगा और वाटर मॉलिक्यूल इसमें से निकल जाएगा और two five dimethyl thiazole derivative आपको प्राप्त हो जाएगा, ठीक है।
उसके बाद इसकी जो नेक्स्ट Synthesis मेथड है वो भी इंपॉर्टेंट ही है, जिसका नाम है कुक हेल्बर Synthesis मेथड। इसमें क्या होता है, अल्फा अमाइनो नाइट्राइल होता है। उसमें क्या था हमारा, हमारा एसाइल था और एमाइन था और एल्डिहाइड मतलब कीटोन ग्रुप था, और इसमें क्या था, अमाइनो नाइट्राइल ग्रुप है। React with the carbon disulphide मतलब C H two to form substituted thiazole, और सब्सटीट्यूटेड Thiazole ही हमको मिलेगा, प्योर Thiazole नहीं मिलेगा। तो यहाँ पर आप देखिए अल्फा अमाइनो नाइट्राइल कैसे हुआ, ये नाइट्राइल ग्रुप आपसे मतलब नहीं, ये नाइट्राइल ग्रुप अलग कर दिया। अब टू अमाइनो कैसे हुआ, यहाँ पर आप देखिए अल्फा क्यों, क्योंकि ये कार्बन आपका अल्फा ये बीटा कार्बन है, तो अल्फा कार्बन पे आपके एन एच टू ग्रुप लगा, इसका क्या बोलेंगे अल्फा अमाइनो नाइट्राइल। और जब ये क्या क्या कार्बन डाइसल्फाइड की उपस्थिति में इसके रिएक्शन की तो आपका क्या है Thiazole डेरिवेटिव आपको दे दिया। अब इसकी प्रॉपर्टीज क्या होती है, कलर होता है इसका कलरलेस, स्टेट इसका लिक्विड होता है, बॉइलिंग पॉइंट 117 डिग्री सेंटीग्रेड, पंजेंट ऑर्डर होता है, सॉल्युबल होती है किसमें, वाटर में होती है। अब इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज की बात कर लें तो ये ई एस आर देता है, मतलब इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन सभी सारे के सारे दे रहे हैं। लेकिन अब इसमें क्या हो जाएगा, thiazole is less reactive than imidazole toward electrophilic substitution reaction, मतलब जो Imidazole थी वो मतलब किसके, मतलब इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन दे रही थी बहुत अच्छे तरीके से, लेकिन जो Thiazole है वो उससे कम रिएक्टिव हुआ। क्यों? क्योंकि electrophile generally attack on the position number 5। लेकिन अब इसका रीजन जानते हैं क्यों, क्योंकि जो Thiazole में होता है, Thiazole में सल्फर होता है, और जो सल्फर होता है वो एरोमेटिसिटी ज़्यादा दिखाता है। अब जब ज़्यादा एरोमेटिसिटी दिखाएगा तो इसका मतलब क्या है कि उसमें इलेक्ट-, कोई भी रिएक्शन उतनी जल्दी नहीं हो पाएगी, क्योंकि वो अपना bond breakage on bond formation जो होता है रिएक्शन के बीच में वो नहीं करेगा। इसलिए जो हमारी वो कौन सी Ring होती है, Thiazole की जो Ring होती है, Thiazole की Ring उतनी आसानी से ये मतलब इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन नहीं देती है, लेकिन देती है कुछ कंडीशन में, जैसे उसको सब्स्टिट्यूएंट्स लगा दें तो। तो जो हमारी पहली रिएक्शन क्या है, हैलोजनेशन। तो in general thiazole is resistant to the halogenation. देखिए बात यहाँ पर आपकी आ गई ना कि जो Thiazole होता है वो रेजिस्टेंट मतलब विरोध करता है हैलोजनेशन रिएक्शन का, लेकिन but in the presence of electron donating group, लेकिन यहाँ पे कुछ इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप मतलब जैसे ओ एच हो गया, बी are to हो गया, कोई एल्किल ग्रुप हो गया, ठीक है, या एन एच टू हो गया, तो ऐसे ग्रुप अगर वहाँ पे हम लगा दिए थे जो कि इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हो तो क्या करेंगे, उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को बढ़ा देंगे। और जब इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को बढ़ा देंगे तो ये जो कंपाउंड हो जाएगा वो रिएक्टिव हो जाएगा और लेस एरोमेटिक हो जाएगा। और जब ये क्या जाएगा, इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप डोनेट कर देंगे तो ये अंडरगो हैलोजनेशन के चला जाएगा रिएक्शन के साथ। तो यहाँ पर Thiazole इन द प्लस मतलब दो ब्रोमीन, और ब्रोमीन क्या है आपका यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, क्योंकि इसके पास ये हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है तो अपने इलेक्ट्रॉन को ये डोनेट करेगा और इसको आप हीट प्रोवाइड करेंगे 250 से 400 डिग्री सेंटीग्रेड पे, और क्या हो जाएगा टू ब्रोमोथायाजोल आपको मिल जाएगा। उसके बाद जो नेक्स्ट रिएक्शन है क्या है, सल्फोनेशन। तो thiazole undergo sulphonation in the presence of mercuric sulphate, मतलब अगर आप यही चीज पीवी के बुक में देखेंगे तो मर्क्यूरिक सल्फेट नहीं मिलेगा, लेकिन आप इंटरनेट पे सर्च करेंगे तो अगर जो थायाजोल होता है वो हमारे मर्क्यूरी सल्फेट की उपस्थिति में ही हमारे सल्फोनेशन रिएक्शन देता है, और एच एन ओ थ्री की प्रेजेंस में तो इसने क्या कर दिया आपको thiazole five sulphonic acid group आपको मतलब क्या कहते हैं डेरिवेटिव थायाजोल का मतलब दे दिया। उसके बाद नेक्स्ट रिएक्शन क्या है इसके नाइट्रेशन रिएक्शन। तो इन टू एमाइनो थायाजोल मतलब बीटा पोजीशन पे एन एच टू लगा हुआ है, बाकी हमारी थायाजोल की Ring है, is treated with sodium nitrile to form two nitrothiazole. इस तरह से आपको इसकी थ्योरी भी लिख सकते हैं। उसके बाद आती है न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। तो nucleophile attack on the carbon number two position. अभी आपको क्या काम करना है, जैसे ही आप वीडियो देख चुके हैं तो आपको फिर से एक बार ये देख लेना है कि किस Ring पे कौन सी कौन सी Ring पे किस पोजीशन पे हमारा आने वाला इलेक्ट्रोफाइल या न्यूक्लियोफाइल अटैक कर रहा है, ठीक है। इलेक्ट्रोफाइल अलग करेगा, न्यूक्लियोफाइल अलग करेगा। तो यहाँ पर थायाजोल किस पे एन ब्यूटाइल लिथियम के साथ रिएक्शन करके आपको थायाजोल जेड लिथियम आपको मतलब डेरिवेटिव प्रोडक्ट दे रहे हैं, लिथियमेटेड मतलब डेरिवेटिव प्रोडक्ट आपको मिल रहा है। उसके बाद आते हैं उसकी रिडक्शन रिएक्शन पे। तो जनरली तो ये रिडक्शन रिएक्शन देता है, लेकिन ये स्टेबल ज़्यादा होने के कारण ये हमारे रिडक्शन रिएक्शन नहीं देता है, ठीक है। तो thiazole found to be stable toward reducing agent, मतलब इसके ऊपर रिड्यूसिंग एजेंट का कोई असर नहीं पड़ता, लेकिन हुए treated with Raney nickel, Raney nickel मतलब जो कहता है एकदम प्योर निकिल होता है, रिजल्ट इन डीसल्फराइजेशन, मतलब सल्फर ग्रुप का उसमें क्या हो जाता है रिमूवल हो जाता है और आपको क्या हो जाएगा ओपन चेन कंपाउंड मिल जाएगी। तो आपको ऐसे भी पूछ सकता है कि किस रिएक्शन में जो थायाजोल होता है वो Ring ओपनिंग रिएक्शन देता है, तो आपको क्या हो जाएगा रिडक्शन लगाना होगा। तो यहाँ पर आपको देखिए कि आपके थायाजोल की डेरिवेटिव एक फिनाइल ग्रुप आपके चौथी पोजीशन पे लगा हुआ है और H2 मतलब आपसे रिडक्शन कराया तो H2 तो लगेगा हाइड्रोजन, और कैटालिस्ट लगा और सी एच थ्री मतलब मेथाइल अल्कोहल लगा हुआ है, तो क्या कर देगा मतलब इससे आप मतलब मत रखिए, मतलब आपका क्या है इस Ring से रखिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आप क्या डेरिवेटिव यूज करेंगे तभी हमारा ये रिएक्शन आगे बढ़ेगी। तो आपका एक फेनाइल Ring दे दिया, तो फेनाइल आपने लिख दिया। अब ये आपने क्या कर दिया सी एच थ्री मतलब C H three C H N H two और एस आपका सल्फर बाहर निकल गया, तो ये आपका हो जाएगा एथाइलामीन, मतलब ये सी एच टू यहाँ पे कर लीजिए। यहाँ पर अगर सी टू एच फाइव हो गया तो यहाँ पर एथाइल हो जाएगा एमाइन, एथाइल एमाइन मतलब फेनाइल एथाइला एमाइन आपको मिल जाएगा। और उसके बाद एल्काइलेशन की बात करें, alkylation at the nitrogen position पे, अगर इस नाइट्रोजन पोजीशन पे एल्काइलेशन कर दे रहे हैं, किसी आर ग्रुप को लगा दे रहे हैं, तो क्या हो जाएगा थायोजोलिनियम आयन हो जाएगा। और ये थायोजोलिनियम आयन हो जाए विशेष प्रकार की जो रिएक्शंस होती है जो कि हमारे मेडिसिनल यूजेस में, मतलब जैसे जो हमारी नई नई वैक्सीनों जैसे आती है तो उनमें ये अपना महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। उसके बाद आते हैं इसके मेडिसिनल यूजेस में। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक ड्रग का स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है। इसमें देखिए फिनाइल ग्रुप लगा हुआ, सल्फो ग्रुप लगा हुआ, एनएच लगा हुआ और यहाँ पर आपको थायोल की Ring नाइट्रोजन के साथ सल्फर, सल्फर पहली पोजीशन पर, नाइट्रोजन तीसरी पोजीशन पे। तो ये किसका स्ट्रक्चर है, सल्फा थायाजोल का। और ये क्या आपके कहता है सल्फोनामाइड। और सल्फोनामाइड क्या है आपकी एक प्रकार की एंटीबायोटिक ड्रग है, पोटेंट एंटीबायोटिक ड्रग है। उसके बाद अगर कुछ अलग हमारे यूजेस के बात कर लें तो thiazole derivative has wide variety of the application such as सल्फाथायाजोल एंटीबायोटिक की तरह काम करता है, फिनाथायाजोल एंटी इन्फ्लामेटरी की तरह काम करता है, नाइट्रीडोजोल होता है, सीजोमिसाइडल, इसमें क्या होता है कि आपके ब्रेन में जो कीड़ा पड़ जाता है उसको उसके ट्रीटमेंट के लिए यूज किया जाता है। सेफेक्सीजाइम भी आपके एंटीबायोटिक है जो कि बच्चों को पेडियाट्रिक को दी जाती है। उसके बाद एमाइनोथायाजोल जो कि क्या कहते हैं थायरॉइड इनहिबिटर की तरह काम करते हैं, ठीक है। जब आपको गाउट आउट मतलब गले में जब गाउट हो जाता है, मतलब आपका घेंगा निकल जाता है, तो आप क्या करते हैं इसका यूज करते हैं। तो आई होप आपको वीडियो समझ में अगर वीडियो आपको समझ में आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड कमेंट करके हमको जरूर बताइए कि आपको वीडियो कैसा लगा। Thank you for watching the video from the latest learn pharmacy.